तो दोस्तों, पराठे बनाने के लिए सबसे पहले हम आटा गूंदेंगे। तो यहाँ पे मैंने गेहूँ का आटा ले लिया है और थोड़ा सा नमक और अब थोड़ा थोड़ा पानी मिला के अच्छे से हम ये आटा तैयार कर लेंगे। इसे अच्छे से बार बार मसलना है और रोटी जितना या रोटी से भी सॉफ्ट आटा आप गूंद सकते हैं पराठे के लिए। और ये सब पहले से गूंद के रखने से 10-15 मिनट से रहने देंगे हम रेस्ट पे ताकि ये फर्मेंट हो जाए। अभी ठंडियों के मौसम में अलग अलग वेजिटेबल्स जो आते हैं, उसके पराठे बहुत ही अच्छे लगते हैं। अगर आप चाहें तो इसमें अजवाइन भी डाल सकते हैं। हम इसे अच्छे से मसलेंगे और अच्छे से इसे डो चिकना कर देंगे। देखिए इस तरह से। स्टफिंग बनाने के लिए मैंने तीन आलू और तीन प्याज ले लिए हैं। अब मैंने आलू को अच्छे से धो के उबालने के लिए रख दिया है। आप मीडियम टू लो फ्लेम पे रख सकते हैं। देखिए मैंने कुकर चढ़ा दिया है। जब तक आलू उबलेंगे, मैंने प्याज काट ली है और उसे धो के अच्छे से रख दिया है। और दूसरी चीज़ें जो हमें चाहिए पराठे के लिए वो है हरी मिर्च, गरम मसाला, हल्दी पाउडर, धनिया जीरा पाउडर, देगी मिर्च, कश्मीरी मिर्च और अदरक लहसुन का पेस्ट और ये है धनिया। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई रख दी है और स्टव चालू कर दिया है। अब थोड़ा तेल डालूँगी। उसके बाद हम हरी मिर्च डालेंगे इसमें। तेल थोड़ा गर्म हो जाए, उसके बाद ही हम इसमें सारी चीज़ें डालना चालू करेंगे। आलू आप अच्छे से मैश कर लीजिए। देखिए, ये हरी मिर्च मैंने डाल दी है। इसके बाद हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल देंगे और अच्छे से सौते कर लेंगे। इस तरह हमें वन बाय वन सारी चीज़ें डालनी हैं और इसे अच्छे से सौते कर लेना है पहले अदरक लहसुन और हरी मिर्च को तेल गर्म हो जाए, उसके बाद ही आप इसमें डालिएगा। तो इस तरह से मैं इसे थोड़ा पकने दे रही हूँ और हाँ तब तक आप लीड भी ढक के रखिए ताकि वो सारा तेल उड़े नहीं। यहाँ पे मैंने ढका नहीं है आपको दिखाने के लिए। लीड उसे प्रॉपर बंद कर दीजिए ताकि तेल उड़े नहीं। और इस तरह से फिर हम उसमें बारीक कटी हुई प्याज वो भी डाल देंगे।
और उसे भी अच्छे से हम सौते कर देंगे। और इस तरह से हल्के हाथों से चलाएँगे। तेल हमें बहुत ही आ, कम मात्रा में है या ज़रूरत के मुजब लेना है, बहुत ज़्यादा तेल हमें नहीं लेना है ताकि स्टफिंग में आसानी रहे बनाने में। ये मैंने गरम मसाला डाल दिया है, हल्दी पाउडर, ये धनिया जीरा पाउडर, फिर देगी लाल मिर्च और बाद में काश्मीरी लाल मिर्च। अच्छे से इसे मिक्स करेंगे और अच्छे से हिलाएँगे ताकि सारा मसाला ऑनियन और सब में आ जाए। फिर ऑनियन अच्छे से पके, हमारी प्याज जब तक थोड़े से ब्राउन जैसे हो जाए उसके बाद ही हम इसमें आलू डालेंगे। यहाँ पे मैंने थोड़ा खट्टापन लाने के लिए मैंने यहाँ पे नींबू आधा लिया है, आप आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। फिर इसके बीज जो है वो मैं निकाल दे रही हूँ और अब इसे अच्छे से फिर एक बार मैं मिला लूँगी बीज निकालने के बाद। फिर मैं इसमें थोड़ा खट्टा मीठा दोनों जो भी टेस्ट आए इसके लिए मैं यहाँ पे आप टोमेटो केचप का भी यूज़ कर सकते हैं, मैं चटनी sauce का यूज़ कर रही हूँ। अदरवाइज़ आप इसमें सिर्फ शुगर हो, चीनी हो अगर आपके घर पे तो वो भी डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने चटनी sauce का इस्तेमाल किया हुआ है। अब इसे मैं अच्छे से इसमें मिक्स कर दूँगी। देखिए कलर कितना प्यारा आया है। हल्दी और कश्मीरी लाल मिर्च आप डालेंगे तो आपका कलर बहुत ही अच्छा आएगा और टेस्ट में भी अच्छा लगेगा। और इस तरह से टोमेटो केचप या कोई भी सॉस आपके पास हो वो डाल सकते हैं। खट्टा मीठा जो टेस्ट लाए वो आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। और ये सारे आलू मैंने मैश कर दिए थे, वो भी अब मैं इसमें मिक्स कर दूँगी। अब जो नमक बाकी था, मैंने बाकी रखा था, वो अब हम इसमें अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और क्वांटिटी के अकॉर्डिंग डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पे सेंधा नमक लिया हुआ है। तो और थोड़ा मुझे तीखा चाहिए तो फिर से मैंने एक टीस्पून लाल मिर्च ली है, देगी लाल मिर्च, ताकि उसका तीखा बनाए पराठे में फिर स्टफिंग में अगर हम बनाते हैं पराठे, फिर थोड़ा तीखापन चला जाता है। जैसे कि रोटी का स्वाद आता है तो थोड़ा कम फिर तीखा लगता है तो इसलिए मैंने थोड़ा एक टीस्पून और डाल दिया है। और फिर इसे अच्छे से मैश करके मिक्स करेंगे ताकि हमारे पराठे अच्छे से बने। इस तरह से अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है और हमारा स्टफिंग पराठे बनाने के लिए रेडी हो चुका है। देखिए कितना प्यारा कलर आया है और उसमें हम धनिया पत्ता डाल देंगे। ये जो हमारा आटा रेस्ट पे हमने रखा था, इसे हम थोड़ा सा तेल लेके फिर से अच्छे से मसलेंगे ताकि एकदम सॉफ्ट और पराठे के लिए रेडी हो जाए। तो इस तरह से थोड़ा सा तेल लेंगे और अच्छे से चारों तरफ लगा के अच्छे से इसे मसलेंगे ताकि हमारा पराठा अच्छा सॉफ्ट बने। ज़रूरत के हिसाब से हम उसमें तेल डालेंगे। दोस्तों, आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा ये भी मुझे ज़रूर कमेंट करके बताना और मेरे बाकी सारे वीडियोस भी देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले। और ठंडी में अलग-अलग पराठे ब्रेकफास्ट में, लंच में या फिर डिनर में आपका जब भी मन हो आप खा सकते हैं। तो अब हम पराठे बनाने के लिए एक लोई ले लेंगे, अच्छे से इसे गोल कर देंगे, फिर आटे में मिक्स करके हम थोड़ा सा उसे बेल लेंगे। बहुत ही इजी है दोस्तों, आप देखिएगा मैं वन बाय वन आपको दिखाऊंगी पराठे। देखिए हल्के हाथों से आपको करना है क्योंकि आटा हमारा सॉफ्ट है। फिर उसमें हम आलू और प्याज की स्टफिंग डालेंगे और चारों तरफ से किनारे से हम उसे बीच में लाके अच्छे से दबा के रख देंगे। देखिए मैं किस तरह से दबा रही हूँ, देखिए। फिर से हम इसे आटे में डालेंगे ताकि अच्छे से इसका चारों ओर कोटिंग हो जाए और हल्के हल्के हाथों से हमें इसे अच्छे से सभी जगह इक्वली बेलना है ताकि हमारा पराठा अच्छे से स्टफिंग हर जगह पे आ जाए और कहीं से भी स्टफिंग बिना रहे नहीं और हर तरफ से खाने में ये हमें अच्छा लगे। तो बहुत ही इजी है और थोड़ा ध्यान रख के आप इसे बनाइएगा तो आपको पता चलेगा कि बहुत ही इजी है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। तो ये पैन मैंने रख दिया है, उसे बराबर गर्म करने के बाद ही हम इसमें पराठा डालेंगे। मैंने फ्लेम हाई कर दी है।
और अब गर्म हो चुका है तो मैंने इसमें पराठा हल्के हाथों से लेके डाल दिया है। तो आप थोड़ा सा ध्यान रख के सब इजीली कर सकते हैं। अब मैं दूसरा पराठा भी इस तरह से बना दूँगी और उसे हम जो पराठा हमने गैस पे रखा है वो धीरे धीरे सिक जाए, उस पर बबल्स आ जाए, फिर हम उसे उल्टाएँगे। इसी तरह हम ये दूसरा पराठा भी बनाएँगे। देखिए, सेम प्रोसेस से ही मैंने इसमें पराठे की स्टफिंग डाली है और इस तरह से हम फिर से अच्छे से चारों ओर से आटा लेके ऐसे बीच में डाल के अच्छे से दबा के फिर से हम इसे आटे में कोट कर देंगे और अच्छे से धीरे हाथों से बेलेंगे। बहुत ही इजी है। तो आपको मेरा ये पराठा का वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और देखिए अभी थोड़ी देर में हमारा पराठा भी सीख जाएगा, फिर हम देखते हैं पराठे कैसे बने हैं। आप भी खाइए, बनाइए और टेस्ट कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें कि आपको ये पराठे कैसे लगे। देखिए हल्के हाथों से मैंने बेल दिया है और आप एकदम हल्के हाथों से कीजिएगा तो आपका पराठा फटेगा नहीं। जैसे कि अभी इसमें कोटिंग ये है तो अंदर का स्टफ़ मसाला जो थोड़ा बाहर दिख रहा है उसकी कोई फ़िक्र मत कीजिए आप, लेकिन वो निक जैसे आपका फट ना जाए उसका ध्यान रखिए। बहुत हल्के हाथों से आपको लेना है। जैसे कि देखो ये सिक गया है अच्छे से तो मैंने इसे उल्टा दिया है। पराठे को दूसरी तरफ भी अच्छे से सिकने देंगे। उसी के बाद हम पलटाएंगे और फिर हम उसमें ऑयल डाल के अच्छे से करारे करेंगे। दोनों तरफ से अच्छे से सिक जाएंगे दोस्तों तो ही हमारे पराठे करारे बनेंगे। देखो दूसरी तरफ से अच्छे से सिक गया है, आप देख सकते हो। बस इसी प्रकार फिर अब हम इसमें तेल डालेंगे और अच्छे से सेक के रेडी कर देंगे। और किनारियों पे भी आपको धीरे धीरे हल्के हाथों से प्रेशर देना है, किनारे आपकी कच्ची ना रहे उस बात का भी आपको ध्यान रखना है, क्योंकि बीच में इससे तो अच्छे सेक जाते हैं लेकिन किनारे फिर कच्ची रह जाती है। तो किनारे पे भी हमें हल्के हाथों से इवनली सब जगह पे हमें प्रेस करना है और उस तरह से सेकने हैं पराठे।
देखिए एकदम लाल और अच्छे से सिक गया है। तो इसी प्रकार हमारे पराठे देखिए बन रहे हैं। अच्छे से सिक जाए। देखिए ये काला काला और लाल लाल जो अच्छे से सिक गया है, आपको दिखेगा। तभी हम इसे पलटाएँगे और तभी अच्छे से सिक जाने के बाद ही हम उस हम उसमें ऑयल डालेंगे और तेल भी हमें कम मात्रा में ही डालना है। ज़्यादा अगर आप पसंद करते हैं और लंबे समय तक रखना चाहते हैं तो थोड़ा ज़्यादा भी डाल सकते हैं। अदरवाइज़ आप कम ही ऑयल का यूज़ कीजिए। तो देखिए हमारे पराठे रेडी हो चुके हैं। मैंने प्याज, लहसुन की चटनी और chutney sauce के साथ सर्व किए हैं। आप केचप ले सकते हो, इसकी कोरिएंडर की हरी चटनी, धनिया की और हरी मिर्च की चटनी बना के उसमें भी खा सकते हो, दही के साथ भी खा सकते हो। तो इतने अच्छे लगते हैं सर्दियों के मौसम में। आप भी इसे ज़रूर बनाएँ। वाह, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा है। देखिए, और कलर भी बहुत अच्छा है। देखिए, मैं आपको खिलाती हूँ। थैंक्स फॉर वॉचिंग और मेरी चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।